मंच पर आसीन श्रद्धेय शाण दादा को एक बार प्रणाम करता हूँ।
स्वागत।
संचालक दमदार बनारसी जी को दो बार प्रणाम करता हूँ। कवित्री विहीन मंच को मैं तीन बार प्रणाम करता हूँ। और आप सभी हम कवियों के हौसला अफजाई करने वाले श्रोताओं को मैं सतत बार प्रणाम करता हूँ।
वाह।
मैं पढ़ता हूँ कि नयन में नीर बन बहता सभी के दर्द लिखता हूँ।
हम्म।
नयन में नीर बन बहता सभी के दर्द लिखता हूँ। वतन के वास्ते है क्या सभी के फर्ज लिखता हूँ। मेरी कोशिश यही रहती सदा सबको हंसाने की, है पीड़ित मुल्क जिस कारण वही मैं मर्ज लिखता हूँ।
वाह।
और यहाँ आया क्यों हूँ, क्या बात खोलना, बुलाया आपने हमको यहाँ पर हम चले आए, बुलाया आपने हमको यहाँ पर हम चले आए, कुसुम मुरझे हुए हैं जो खिलाने को चले आए, झंझावात जीवन के सभी को दर्द देते हैं, गम खुद का भुला करके हंसाने को चले आए।
वाह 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 वाह।
आज वरिष्ठता के क्रम में पढ़ने का अनुभव दिया है भाई दमदार बनारसी ने।
बहुत बढ़िया। स्वागत है, पढ़िए।
बहुत बढ़िया व्यक्तित्व है दमदार बनारसी जी का। हम लोग तो आए थे तो उनके यहाँ भोजन की व्यवस्था थी। उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि आज कभी लोग आ रहे हैं, आ, <clears throat> Pramod Pankaj ji हैं, धर्मराज जी हैं, अजीत हैं, कुछ बढ़िया व्यवस्था कर लेना। तो उनका घर में बना है कुछ नहीं, कुछ व्यवस्था नहीं है। तो उन्होंने कुछ भी बना हो तो बताओ। तो उनका पत्नी का अरहर की दाल बनी है। तो बोले इतने बड़े बड़े कवि आ रहे हैं, हमारी बेइज्जती हो जाएगी। ऐसा जब कभी लोग आए तो मैं पूछूं आपसे क्या बना, तो आप कह देना कि पनीर बना, पुलाव बना, दही बड़ा बना, आदि आदि चीजें गिना देना। और मैं जब उनसे तुमसे कहूँ कि पनीर ले आओ तो एक पतीला गिरा देना, मैं तुमसे पूछूंगा क्या गिरा, तो तुम कह देना पनीर गिर गया। फिर एक पतीला गिरा देना, फिर कहना दही बड़ा गिर गया। तो मैं अंत में पूछूंगा तुमसे क्या कुछ बचा है, तो तुम कह देना अरहर की दाल बची है। तो मैं कहूंगा अच्छा अरहर की दाल ही ले आओ, इससे हमारा मान सम्मान बच जाएगा। अभी नहीं, अब दमदार बनारसी जी के लिए हाथ खोल रहा।
बहुत अच्छे।
हम लोग इनके घर पे गए, इन्होंने पत्नी से परिचय कराया और जो मामला इनका फिक्स था, पत्नी से पूछा घर में क्या बना है, वो शुरू हो गई क्या कि पनीर बना है, पुलाव बना है, दही बड़ा बना है, अरहर की दाल बनी है। तो उन्होंने कहा ऐसा है सब एक साथ एक ले आओ। तब तक किचन में भाभी से पतीला गिर गया, टन्न की आवाज आई। दमदार बनारसी बहुत खुश हो गए। इन्होंने खुश होते हुए पूछा, इनको लगा कि प्लान कामयाब हो गया। इन्होंने अपनी धर्म पत्नी से पूछा क्या गिर गया, उन्होंने कहा अरहर की दाल ही फैल गई।
<laughs> अरे वाह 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 वाह।
बहुत बहुत विषमता चीजें होती हैं भाई साहब। ये फजीहत गहमरी जी बैठे हैं, देखिए कई कई बड़ी समस्याएं होती है। अब आप जानवरों के अस्पताल में जाइए, वहां नाम लिखा होता है जो पशुपालक होता है उसका, और मर्ज लिखी होती है पशु की। तो हम गए, हमने देखा कि स्टेप का नाम लिखा था फजाहत गहमरी, समस्या पूछ में सूजन।
<laughs>
तो ऐसे व्यक्ति में पढ़ता हूँ, युवा बैठे कि हसीनों से चोचे लड़ाते रहोगे, दस मिनट आपके बीच में ट्वेंटी ट्वेंटी की हसीनों से चोचे लड़ाते रहोगे, कमाई पिता की उड़ाते रहोगे और हासिल न होगा तुम्हें मजनुओं कुछ मोहब्बत में जूते ही खाते रहोगे।
है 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 वाह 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 वाह।
जूते खाने पर ताली बजा रहे हो, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता।
<laughs>
अच्छा, जिनको राम राम कहना चाहिए था वो जब अस्सी वर्ष की उम्र में जेल जाते हैं तब एक कलम को लिखना पड़ता है कि झरे फूल फिर से महकने लगे हैं, कि झरे फूल फिर से महकने लगे हैं, अंगार सोए दहकने लगे हैं, नई जींस आई है दादी पहन के, बुढ़ापे में बाबा बहकने लगे हैं।
वाह। वाह।
देखो जो कुछ है लिखा पढ़ी में भूल जाओ तो बेइज्जती होती है। कभी एक मंच पे गए, उन्होंने कहा कि मेरी दौलत भी ले लो, मेरी शोहरत भी ले लो, मेरी दौलत भी ले लो, मेरी शोहरत भी ले लो। यहाँ की तरह कार्यक्रम छह बजे का था, आठ नौ बजे शुरू हुआ, श्रोता कहाँ तक बर्दाश्त करता। फिर उसने कहा कि मेरी दौलत भी ले लो, मेरी शोहरत भी ले लो। आप जैसा एक श्रोता खड़ा हुआ, बोला बड़ा दुखी मालूम पड़ता है, इसकी औरत भी ले लो।
<laughs>
तो ऐसा सम्मान मेरा ना हो जाए, एक बार जोरदार तालियां बजाकर मुझे आदेशित कीजिए।
स्वागत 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 स्वागत।
मैं पढ़ता हूँ। पुलिस के लोग बैठे, धर्मराज जी बैठे, पुलिस के लोग का टिप्पणियां होती। मैं तो अभी लखनऊ में एक कार्यक्रम में गया तो पुलिस वाले ने मुझको रोका, बोले हेलमेट नहीं लगाए हो आपका चालान होगा। तो हमने कहा हम कवि आदमी, हमारे पास ज्यादा पैसे कहाँ। बोले नहीं बाबा जी की सरकार है, चालान तो होगा। तो हमने कहा फिर कुछ उपाय बताओ। तो बोला पाँच सौ दो निकल जाओ। हमने कहा अगर आगे कोई रोक लेता तो उन्होंने कहा आगे कह देना लिमका। हम गए आगे, एक पुलिस वाले ने डंडा दिया, हमने कहा लिमका, उसने कहा जाओ। हम समझ गए कि लखनऊ में लिमका कह दो सब माफ। अगले दिन तो हम ओवर कॉन्फिडेंस में गए, पुलिस वाले ने डंडा लगाया, हमने सीना ठोक के कहा लिमका, उसने कहा बेटा कोने में आओ, आज का कोको कोला है।
<laughs> अरे वाह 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 वाह।
अच्छा, पुलिस पुलिस, पुलिस वाले हमेशा खराब नहीं होते, उनके सम्मान में पढ़ता हूं कि एक गरीब व्यक्ति ने एक चिट्ठी लिखी कि हे ईश्वर मुझे बीस हजार रुपए की अति आवश्यकता है, और गैस वाले गुब्बारे में उसने बांध के उड़ा दिए। पुलिस हमेशा गलत नहीं होती, गलत हमारा कभी कभी नजरिया भी होता है। जो महानुभाव बैठे उनके सम्मान में ताली बजा देना। तो उसने गैस का गुब्बारा उड़ा दिया, वो एक थाने में गिरा के थानेदार को दया आ गई, बोले अगर इस तक रुपए नहीं पहुंचे तो इसका ईश्वर से विश्वास हट जाएगा। उन्होंने ईमानदार धर्मराज जी जैसे हो गए, इकट्ठा किए पैसे, दस हजार कुल इकट्ठा हो पाए और उसके पते पर पहुंचे। बोले लो तुमने भगवान से दस हजार बीस हजार रुपए मांगे थे, ये लो दस हजार। अब उस व्यक्ति की टिप्पणी पर हाथ खोलना, तुमने भगवान से बीस हजार रुपए मांगे थे, ये लो दस हजार। उसने कहा हे भगवान, जब पैसे भेजने थे तो किसी ईमानदार आदमी से भिजवाते, पुलिस वाले ने बीस बीच में दस हजार पार कर दिए।
<laughs>
अच्छा, उत्तर प्रदेश में चालान पे चालान हो रहे हैं। मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूं, अगर योगी सरकार मान ले तो मुझको ब्रांड एम्बेसडर बना सकती है। मैं तो एक देशभक्त टाइप का कवि हूं, मैं तो कहता हूं कि डूबती अर्थव्यवस्था फिर से संभाल लें, फैसले देश हित में कुछ तो कमाल लें, और चेकिंग में पुलिस के साथ डॉक्टर रखो साहब, जो भर ना सके चालान उसकी किडनी निकाल ले, जो भर ना सके चालान। और चार पंक्तियां पढ़ता हूं राजनीति की, और कहीं देशभक्ति लगे आपको तो दोनों हाथ उठाकर इस छोटी सी कलम को प्यार देना कि सपा का मंच का भी आशीष चाहता हूं कि सपा का तमाम कहीं काम ना कर दे, सपा का तमाम कहीं काम ना कर दे, योगी जी कहीं ऐसा इंतजाम ना कर दे। अंतिम पंक्ति पर हाथ लहराते हुए देखना चाहता हूं कि सपा का तमाम कहीं काम ना कर दे, योगी जी कहीं ऐसा इंतजाम ना कर दे, टीपू को बार बार ये चिंता सता रही, आजम के योगी नाम राधे श्याम ना कर दे। टीपू को बार बार ये चिंता सता रही, आजम का योगी नाम राधे श्याम ना। भैया एक बैठे हैं दादा और बटन खोले बैठे, तो हमने पूछा बटन आप क्यों खोले हो? तो उन्होंने कहा हम सोने की चैन पहने हैं। तो हमने कहा सोने की चैन पहने से बटन खोलने का क्या तात्पर्य? बोले भाई साहब प्रदर्शन भी कोई चीज होती है, अब उनके सम्मान में ताली बजाना। हमने कहा भगवान का बहुत बहुत शुक्र है कि आप सोने की करधनी नहीं पहने, नहीं तो प्रदर्शन देखने लायक हो जाता। मैं कुछ छंद पढ़ता हूं। मातृशक्ति बैठी है, अब पुरुष बैठे हैं, दामाद और ससुर के प्रसंग का आनंद लेना। अगर आपकी तालियां बताएंगे मुझे कितनी देर तक रुकना है कि बिटिया के बाप ने दामाद से कहा कि सुनो, बिटिया के बाप ने दामाद से कहा कि सुनो, पीते हो शराब बात हमसे छुपाई थी, और धोखेबाज निकलोगे ऐसा एहसास न था, तुम पे भरोसा कर बिटिया बिहाई थी। तो ससुर की बात पे जमाई राजा बोल उठे, सिंगनी है बेटी फिर गाय क्यों जताई थी। ऐसे लोग भगवान कसम हंस रहे जिनको ऐसा आइटम मिला है। सिंघनी है बेटी फिर गाय क्यों जताई थी, बिटिया तुम्हारी खून पीती है ससुर जी, ये बात आपने भी नहीं हमें बतलाई थी। बिटिया तुम्हारी खून पीती है ससुर जी। और दामाद और ससुर का प्रसंग पढ़ता हूं, आनंद लेना। अ-, अगर बहू नई नई घर में आती है तो क्या होता है कि सास ने बहू से कहा सुनो बिटिया हमारी, दो छंद पढ़कर अपना स्थान लेता हूं कि सास ने बहू से कहा सुनो बिटिया हमारी, संस्कार बेटों ने हमारे नेक पाए हैं, और मैं हूं तेरी माता और नंद है बहन जैसी, पिता सम तुमने ससुर ठीक पाए हैं। तो डोरबेल बजते ही सास ने बहू से कहा किसने यहाँ पे देखो द्वार खटकाए हैं। अंतिम पंक्ति पे झूम जाना, किसने यहाँ पे देखो द्वार खटकाए हैं। दरवाजा खोलते ही सामने पति को देख दरवाजा खोलते ही सामने पति को देख उछल के बोली मम्मी भाई साहब आए हैं। दरवाजा खोलते ही सामने पति को। और एक छंद पढ़ता हूँ, जिम्मेदारी का छंद पढ़ता हूँ। उत्तर प्रदेश में नाम बदले जा रहे हैं, कुछ लोगों को बहुत दिक्कत है। किनको दिक्कत है? और आकाश भर तालियां देना कि पावन सनातन धर्म में लिया जन्म, ओढ़ा फिर भी न राम नामी चोला जाएगा। पावन सनातन धर्म में लिया जन्म, ओढ़ा फिर भी न राम नामी चोला जाएगा। और राम नाम सुनकर यूं ही भड़केंगे यदि, तुमको भी रावण समान तोला जाएगा। हरकत यूं ही घर आपकी रही जनाब, सत्ताईस में भी आपसे न खाता खोला जाएगा। और राम नाम से है तुम्हें इतना विरोध, किंतु मरोगे तो राम नाम सत्य बोला जाएगा, मरोगे तो राम नाम सत्य बोला जाएगा। और एक अंतिम अंक पढ़कर मैं अपनी बात खत्म करता हूं। एक दस वर्षीय पुत्र ने अपने पिता से कहा, पिताजी आपने लव मैरिज किए बताइए। पिताजी हक्के बक्के रह गए, बोले इतनी गहरी बात आपको कहते कैसे पता चली, समझाइए। पुत्र का जवाब आपके कलेजे पर ठक से लगे तो तालियां बजा देना कि इतनी गहरी बात आपको कैसे पता चली, समझाइए। पुत्र ने कहा, पिताजी इस रहस्य को मैंने अपने दिमाग से जाना है, इसके लिए नहीं लगाया कोई मंत्र है, क्योंकि आपकी शादी की तारीख और मेरी डेट ऑफ बर्थ में सिर्फ छह माह और चार दिन का अंतर।
वाह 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 वाह।